राखी सावंत ने भी उस पर उस पर हाथ उठाया है उस पर आप क्या कहना चाहेंगे कितना अखीकत है अब आरोप और प्रत्तारूप होगा आतुब अपने बचाव में तो खुछ ना कुछ बोलेंगे लेकिन वो जो भी बोल रहे है वो सरासर जूट बोल रहे है पैसे चुगाए के राखी के वीडियो उसको ब्लैक्मेलिंग करता था और दूसरी लड़कियों के साथ रिलेशनशिप थी कस्टोडियल इंटरोगेशन जटरी कुछ था उन सब चीजों पर पहस नहीं लेकिन बोल को जेल के रिजा गया है तो इसको जेल कस्टोडी में बेचा इंघ था जाए गया है और आगे अब आपका क्या आएक्शन होगा अभी एक्शन यहीजी होगा कि आदिल जब बेल अप्लिकेशन सेश्लों कोड में फायल करेंगे तो हम उसे अपोस करेंगे और उसके ऑगे कि जो भी लेगन कारवाई होगी हम उसको फालौ करेंगी और हम उसको अपोस करेंगे राखी के पक्ष में आपने क्या-क्या बात ने रखी आदिल के खिलाफ? राखी के खिलाफ शिकायक क्यों ने तब ही करनी चीए थी आज जब आप अरेस्ट हुए और आप इस तरह के वयान-बाजी कर रहे हो तो वो तो पाती बात है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है और हर चीज का हम जवाब सही वक्त आने पर विद एविद इविद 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 इवेंगे उनकी तरफ से कि आदिल रहना चाहते हैं राकी सावन के साथ मगर राकी सावन नहीं रहना चाहते हैं इसलिए वो इतना सबनाटक कर रही है आप सबने देखा था कि वो मीडिया में आके बार-बार स्टीप्मेंट्स दे रही थी वो पोस्ट कर रही थी कि वो आदिल को वापिस बुलाने क ठाकी की पास कोई आपच्छ नहीं था, इसलिए उसके इफायर काश्च एपाट बाते। वाइट जाओ जाएट आपके बूलना चाहिए इसलिए उसके आपटे वाइट करेंगे। तो न्याले को जो गलतियां उसने की है अदिल में, उसको सजा मिली उचाहिए तो न्याले के सापने अब उसके लावा हमारे पास पूंप इंचाहरा दो तेंक यू थेंक यू थेंक यू